फलड की वाज़ा से वो गवना पूरा खतम हुआ वहां आपको कोई घर भी नजर नहीं आएगा इतनी याद आ रहे थी है इसे फुट मत प्रता नहीं कैसे किरा इच्छा वेलकम बैक टो दा चनल अभी है सुबा का टाइम एंड गाइज में बिस्तर में हूँ क्योंकि मेरी त पिछले चार दिनों से खराब थी अब मैं ठीक होने लगा हूँ एंड गाइज आज मुझे कालेज भी जाना है क्योंकि आज मुझे एडमेशन करना है थर्ड सिमिस्टर का कल भी में गया था लेकिन आज फिर से जाना है एंड बहर कम मौसमना खराब ही है थोड़ी थोड़ बहर के नजारे माशाला है इतने जादा बारिश गिरी है हिबा देखो भई हिबा कहां से देख रही है हिबा मेरी आदा रही है अब भी थोड़ी-थोड़ी थोड़ी सी बारिश हो रही है मुझे जना है कालेज कैसे जाओव भई चलो क्या ही कर सकते हैं काली तो जाना पड़ेगा आज के व्लाग में आगे काफी ज्यादा माज़ा आने वाला है तो करते हैं जी आज का प्यारा सा व्लाग सिटार्ट पता नहीं ये मुर्गी क्यों चला रही थी चलो हम देखेंगे क्या मसला है ओ भाई इसने अंडर डाला है ये तूट चुका है आज आप बाहर निकल सकती हो चलो जी इसे फुट मत ज़ता नहीं कैसे क्या मसला है ये हबाई जन को देना ठीक है हबाई जन खाओगी चलो ठीक है मुझे जोना है कॉलेज में जल्दी आओंगा कॉलेज से तूर अशनिकी किरा इच्छा कि खंसा क्याप मेरे बेग में रखो आपको स्कुल नहीं जना है क्या बारे सीना सुबार अब जोना है नहीं अब लेट हुआ लेट कहां से हुआ हाँ मेरा फून कहां है ये खोलो बेग जल्दी आना अब कैसे हो स्कुल जना है सर्दी है आज कितनी ज्यादा खंसा जल्दी आओ मुझे लेट होगा फिर दूर शाद देखो कहीं पर पता नहीं मैंने फोन कहां पर रखा अंसा जल्दी कहां पे था मुझे लेट हुआ ना फिर वहां पर वेट करना पड़ता है मुझे ना फ्रेंड भी कॉल कर रहा है हलो अले इसलाम अब द्रावस गह रहे जुका सबarta MA खांए in कि ठीई तो क्र सब्क्रावी नहां आफ टोड़ता है तो अनदी को बीमार कर जाना है अब मैं जाओंगा इसे सहकोर्टे पर पता लिए है भगान म्यो म्यों क्यों गार रही है में जल्दी आऊंगा हम जल्दी आऊंगका हां जी में लाओंगो ना आपके लिए चौकी चौकी लाओंगा प्रोमिस सुभा साधे दस बजी में कॉलेज पहुशा एंड अभी मैं यही पर हूँ भाई टाइम क्या है अभी टाइम दिखाओ 322 एंड इधर से ना बहुत ज़्यदा बारिश हो रही है सिमीर भाई कैसे हो बस अलहांद लिल्ला राहल भाई बस अलहांद लिल्ला अभी हमने कुछ नहीं खाया है ना खाना ना कुछ यह आपने खाया कुछ मुझे नहीं बोला इसने अब क्या करेंगे कल आना है फिर से मैं कहा आता तुमारे पीछे चलाजा मेरे इपास तो उनके बीच मुझे सिर्फ रिसेप्टल याना है सब कुछ पेंडिंग है आपको टायम लगेगा वाई एधर से बोलते हैं आज लॉस्ट डेट है नहीं पांचे दिन फिर से हाँ हाँ शैद फिर से आना है तो देखेंगे अभी मैं कालेज पर हूँ यहां से है जी हमारा कालेज एडमेशन करना था एडमेशन के लिए एतना टायम बाई है क्या मसला है चलो क्या ही कर सकते हैं यह हर एक कालेज में होता है पता नहीं आपके कालेज में होता है या नहीं कमेंट करके जरूर बताना हमारे कालेज में आईज़ा ही होता है सब्सक्राइब हम साइडे दस बजी यहां पहुंच गए लेकिन अभी तक यही है चलो क्या ही कर सकते हैं अब हम यहां से निकलेंगे बाई निकलेंगे आप लेट भी हो ना एंड अभी हमने कुछ नहीं खाया कुछ खाएंगे हमारे साथ है और एक असला पर इदर से ना बूग बहुत ज़्यदा लगी थी हमने आर्डर दिया पहले हम खाएंगे कुछ उसके बाद में निकलूगा गर एंड गाइज एडमेशन भी हो गया फिर भी मुझे कल फिर से का लिए जाना है कुछ रिसेप्ट वगेरा लेना है वह हम कल देखेंगे फिला इंटर हो चुका हूँ अपने विलेज में यहाँ से सिटाट होता है हमारा विलेज इस सैड़ आप देख सकते हो शयली का क्या हाल होा है स्बास ना बारीज जारी है एंड शयली का हाल देखो अभी बारीश हो रही है इस साइड एक दुरिया है इसको फलट आया है मैं आपक आते हूं हिबा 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 जाना खिड़की से निकली हिबा देखो भाई कैसे देख रही है हिबा भाया की याद आ रही थी आपके लिए मैंने लाया वो चौकी मैं आपको दिखाऊंगो ना पहले आपके लिए स्पेशल चलो पहले में आपको हिबा जान के बच्चों से मिलाता हूं एदर से है खंसा मेरी याद आ रही थी सच में कितनी यादा रही थी और एक दो चलो जी हिबा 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 बच्चों कैसे हो ठीक हो देख लो बई छोटू छोटू क्या हाल चाल ठीक हो आप सना हो आप ठीक हो चलो कपड़ी मेरे चेंज किये इस सेड़ तो ना बहुत ज़्यदा नवेज आ रही है चलो जी पहले एक सेव खाएंगे सेव कहा मिलेगा चलो देखेंगे कितना सारा फ्लड आया है जश्टर में पहुंचा यहां आप देख सकते हो कितना ज्यादा फ्लड आया है यहां से देख लो वाई देखो में कहां से आया अगर मैं यहां से फिसल गया सीदे मौत पहल मज़ एंड यहां से आप देखो कितना ज्यादा फ्लड आया है इस दिरिया को हमारे एरिया में बोलते है कुहमिल इसने बहुत सारा नक्सान किया है बहुत सालों पहले वहां पर ना एक विलेज हुआ करता था फ्लड की वज़े से वह गवना पूरा खत्म हुआ वहां आपको कोई गर भी नजर नहीं आएगा अभी में वापस गर आया ये था जी आजगा विलाग भाई के लिए दुआ जरूर करना क्योंकि मेरी तबियत अभी भी खराब है मेरी तरफ से आप दोस्तों के लिए यही दुआ है आपको सलमत रखे और आपके गरवालों को भी सलमत रखे मिलते है किसी और विलाग में तब तक के लिए अलला हाफिज